आगे बढ़ रहे हैं खबरों में और देखिए नेपाल से बड़ी खबर सामने आई जहां काठमांडू में प्लेन क्रैश हुआ। ये बड़ा हादसा जिसमें 18 लोगों की मौत बताई जा रही है। हालांकि पायलट गंभीर रूप से घायल है। आपको बता दें कि प्लेन में कुल 19 लोग सवार थे। त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर यह हादसा हुआ और बताया ये जा रहा है कि काठमांडू से पोखरा ये विमान जा रहा था रनवे पर। और देखिए यहां से टेक ऑफ करते हुए किस तरह से विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ, ये तस्वीर भी आप देखिए। और मेरे साथ मेरे वरिष्ठ सहयोगी संजीव त्रिवेदी जुड़ रहे हैं। संजीव, अभी फिलहाल किस तरह से रेस्क्यू चल रहा है? जिस तरह से बताया जा रहा है कि 18 लोगों की तो मौत हो गई है, तो अभी क्या अपडेट मिल रहा है?
देखिए, रेस्क्यू बहुत तेज़ी से शुरू हो गया और ज़्यादातर जो लोग विमान में सवार थे उन्हें तत्क्षण जैसे ही क्रैश हुआ उन्हें रेस्क्यू किया गया, अस्पताल पहुंचाया गया। लेकिन दुर्भाग्य से 19 सवारियों में से 18 ही बच पाए और 19वें जो बचे वो कैप्टन है, यानी कि पायलट है विमान के। ये शौर्य एयरलाइंस का प्लेन था, बॉम्बार्डियर CRG 200, और ये जो शौर्य एयरलाइंस है इसके पास तीन इस तरह के प्लेन हैं और तीनों प्लेन बताया ये जाता है कि दो दशक से ज़्यादा पुराने हैं और शायद यही वजह है कि इस तरह के हादसे नेपाल में प्रायः होते रहते हैं, क्योंकि वहाँ जो प्लेन्स चलते हैं उनके मेंटेनेंस जो है वो बहुत ही बुरे हैं, यही कहा जाता है। और सेफ्टी रिकॉर्ड नेपाल में ख़ासतौर पर एविएशन सेक्टर का बहुत ही बुरा है। आपको याद होगा जनवरी 2023 में भी इसी तरह से एक प्लेन क्रैश हुआ था जिसमें 70 के आसपास लोग मारे गए थे। और उसके पहले कहा जाता है कि साउथ एशिया का सबसे वर्स्ट हाल के दशकों में जो प्लेन क्रैश हुआ था, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का जहाज़ जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में क्रैश कर गया था त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ही, तो वहाँ पर लगातार क्रैश होते रहे हैं। और उसकी सबसे बड़ी बात यह है कि जो एविएशन के रूल हैं, यानी कि उड्डयन के कानून हैं, उसका सख्ती से पालन नहीं होता है और जो स्वास्थ्य है विमानों की उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है और बहुत पुरानी पुराने विमान चलाए जाते हैं जो दूसरी जगहों से रिजेक्ट हो जाते हैं, वैसे प्लेन्स को ऑपरेट किया जाता है। ये प्लेन पांच डेस्टिनेशंस पर जाता था और आप जानती हैं काठमांडू से पोखरा ये अपने आप में बहुत ही फेमस और बहुत ही क्राउडेड डेस्टिनेशन है, लेकिन यहाँ पर भी एक अच्छा प्लेन नहीं चल पाया, क्रैश कर गया। और कहा यही जा रहा है कि इसके बाद संभवतः सरकार कोई जांच जो बिठा रही है उसके बाद तय करेगी मानक कि किस तरह के प्लेन नेपाल में उड़ सकते हैं। जी।
यहां पर अब जांच इस बात को लेकर चलेगी कि आखिर किस वजह से प्लेन क्रैश हुआ। हालांकि पहले ही एविएशन को लेकर नेपाल में कई सवाल खड़े हो चुके हैं।